नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत बंद को लेकर दिल्ली समेत सभी राज्यों को कड़ी सुरक्षा के निर्देश पीएम मोदी। 8 दिसंबर को किसान के भारत बंद को लेकर केंद्र की मोदी सरकार ने एडवाइजरी जारी कर दी है। सभी राज्यों को केंद्र की तरफ से कड़ी सुरक्षा के दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। बता दें, किसान संघ ने मंगलवार को सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक हड़ताल का ऐलान कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ इससे पहले दोपहर में कृषि कानून को लेकर केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने विपक्ष पर निशाना साधा। बता दें, बंद के मद्देनजर केंद्र सरकार ने सोमवार को सभी राज्य सरकारों को एक एडवाइजरी भेजी है, जिसमें उन्हें सुरक्षा कड़ी करने और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए कहा गया है। साथ ही कोविड नाइन्टीन के गाइडलाइन का अनुपालन कराने के लिए कहा गया है। किसानों के दर्द को वही समझ सकता है जिन्हें पैसे से नहीं मिट्टी से प्यार है, हेमंत सोरेन। किसानों के मुद्दे पर एक बार फिर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि देश की रीढ़ की हड्डी कहे जाने वाले किसान आंदोलनरत हैं, जबकि केंद्र सरकार लगातार उन्हें बहलाने फुसलाने में जुटी हुई है। भारत कृषि प्रधान देश है, इसलिए प्रत्येक नागरिक को आज किसान के साथ खड़ा होना चाहिए। सीएम ने कहा कि नित नए नए कानूनों का खामियाजा पूरा देश भुगत रहा है, ये दुखद स्थिति है। ऐसे हालातों के खिलाफ समय समय पर देश की जनता सड़कों पर उतरी है। फिलहाल शांति प्रिय किसान सड़कों पर हैं। इनके दर्द को वही समझ सकता है जिन्हें मिट्टी से प्यार है। पैसे से प्यार करने वालों को किसानों का दर्द समझ में नहीं आएगा। उनतीस दिसंबर को एक साल पूरा करेगी हेमंत सरकार। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार उनतीस दिसंबर को एक साल पूरा करने जा रही है। बता दें, उससे पहले एक साल के कामकाज का आकलन करने के लिए सीएम हेमंत सोरेन विभागवार समीक्षा कर रहे हैं। ये समीक्षा बैठक 18 दिसंबर तक जारी रहेगी। समीक्षा बैठक के दौरान राज्य सरकार की योजनाओं की जमीनी हकीकत को जानने और उन्हें गति प्रदान करने पर बल दिया जा रहा है। सड़क पर उतरेंगे झारखंड के सत्ताधारी दल। किसान संगठनों के भारत बंद का राज्य के सत्ताधारी दलों ने समर्थन किया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल सहित वाम दल बंद को सफल बनाने के लिए मंगलवार 8 दिसंबर 2020 को सड़कों पर उतरेंगे। झामुमो, कांग्रेस और राजद ने अपने अपने कार्यकर्ताओं को निर्देश दिया है कि बंद को ऐतिहासिक बनाने में अपनी भूमिका निभाएं। सरकार के मंत्री और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि देश में आज़ादी के बाद यह पहली बार हुआ है कि किसान अपनी मांगों को लेकर सड़क पर उतरे हैं। मैट्रिक इंटर की परीक्षा में 30 प्रतिशत प्रश्न एक अंक के होंगे। वर्ष 2021 की मैट्रिक और इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा के प्रश्न पत्र का पैटर्न बदलने की तैयारी की जा रही है। बता दें, विभाग के प्रस्ताव के अनुरूप मैट्रिक और इंटर बोर्ड की परीक्षा में बहुविकल्पीय रिक्त स्थान भरे अति लघु उत्तरीय प्रश्न की संख्या बढ़ाई जाएगी। विभिन्न विषयों में 20 से 30 फीसदी तक प्रश्न एक अंक के होंगे। एक अंक वाले प्रश्न में अधिकतर बहुविकल्पीय होंगे।
झारखंड में बिजली कटौती की नहीं आएगी नौबत। झारखंड बिजली वितरण निगम ने दावा किया है कि डीवीसी से बिजली कटौती की नौबत नहीं आने दी जाएगी। बिजली निगम के कार्यकारी निदेशक के के वर्मा ने कहा कि डीवीसी ने हर माह की बिजली आपूर्ति मद में भुगतान के मद्देनजर कटौती की नोटिस भेजी है। पहले यह राशि 250 करोड़ रुपए से ज़्यादा की होती थी। झारखंड बिजली संचरण निगम की कार्यप्रणाली दुरुस्त होने के बाद यह राशि घटकर डेढ़ सौ करोड़ रुपए प्रति माह हो गई है। इसका नियमित भुगतान करने में बिजली वितरण निगम सक्षम है। यह कटौती पूर्व के समय की बकाये को लेकर नहीं है। भारत बंद को लेकर पूरे शहर में फोर्स तैनात। किसान संगठनों की ओर से मंगलवार को भारत बंद को देखते हुए रांची पुलिस ने पूरी तैयारी कर ली है। पूरे शहर में फोर्स की तैनाती कर दी गई है। चौक चौराहों पर तैनात पुलिसकर्मियों को विशेष नजर रखने का आदेश दिया गया है। बता दें, जिले के सभी डीएसपी और थानेदार से कहा गया है कि सोमवार और मंगलवार की देर रात तक अपने अपने इलाके में भ्रमणशील रहेंगे। किसी भी संदिग्ध को देखने के बाद उसे पूछताछ कर पूरी तरह से सत्यापन करने के बाद उसे छोड़ा जाए। केसीसी नहीं देने पर बैंकों पर होगी कार्रवाई। डीसी रांची के बैंक किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड देने के मामले में शिथिलता बरत रहे हैं। कितने किसानों का केसीसी दिया गया है, इसका आंकड़ा भी अभी तक बैंकों ने अपडेट नहीं किया है। उपायुक्त छवि रंजन ने इसे गंभीरता से लिया है और बैंक को शुक्रवार तक सभी डाटा का मिलान कर रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। बता दें, शुक्रवार तक रिपोर्ट पेश नहीं होने पर बैंकों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की चेतावनी उपायुक्त ने दी है। झारखंड में एक सौ उनासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से उनासी, बोकारो तेरह, देवघर आठ, धनबाद दस, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम पच्चीस, गढ़वा पाँच, गिरिडीह दो, गुमला तीन, हजारीबाग दो, जामताड़ा एक, खूंटी दो, कोडरमा दो, लातेहार छः, लोहरदगा दो, पाकुड़ पाँच, पलामू चार, रामगढ़ पाँच, पश्चिमी सिंहभूम से चार मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख दस हजार चार सौ सत्तावन है, जबकि एक लाख सात हजार सात सौ दस लोग स्वस्थ हुए, नौ सौ अट्ठासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या संतानवे लाख तीन हजार नौ सौ आठ है, जबकि इक्यानवे लाख सतहत्तर हजार छः सौ पैंतालीस लोग स्वस्थ हुए, एक लाख चालीस हजार नौ सौ चौरानवे की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस छब्बीस हजार दो सौ एक मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस तीन लाख बयासी हजार आठ सौ पचपन है। झारखंड में कुल एक्टिव केस सत्रह सौ उनसठ हैं, जो इस प्रकार हैं: रांची सात सौ सत्तावन, पूर्वी सिंहभूम दो सौ पचहत्तर, धनबाद इक्यासी, बोकारो अठहत्तर, सरायकेला उनसठ, हजारीबाग अंठावन, लोहरदगा तैंतालीस, देवघर तैंतालीस, रामगढ़ छत्तीस, साहेबगंज तैंतीस, पलामू तैंतीस, गुमला उनतीस, खूंटी अट्ठाईस, पश्चिमी सिंहभूम सत्ताईस, गढ़वा छब्बीस, दुमका चौबीस, लातेहार तेईस, चतरा बाईस, सिमडेगा बाईस, जामताड़ा अठारह, कोडरमा सत्रह, पाकुड़ दस, गोड्डा नौ, गिरिडीह सात है।
मंत्री जगरनाथ महतो के सेहत में सुधार, जल्द लौट सकते हैं घर। चेन्नई स्थित Mahatma Gandhi medical college and research institute में लंग्स ट्रांसप्लांट की प्रक्रिया सफल होने के बाद मंत्री जगरनाथ महतो की अब सेहत में तेजी से सुधार है। कोरोना की चपेट में आने के बाद रिम्स रांची से चेन्नई में मंत्री की फिजियोथेरेपी सहित अन्य कई तरह का इलाज चल रहा है। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को चेन्नई के डॉक्टरों से जानकारी लेने के बाद मंत्री से बात की और उनसे कहा कि वे पूरी तरह स्वस्थ होने के बाद ही झारखंड लौटे। भारत बंद को लेकर रांची रेल मंडल प्रशासन में विशेष नजर। भारत बंद को लेकर रांची रेल मंडल में विशेष एहतियात बरता जाएगा। अभी तक रेलवे खुफिया सूत्रों के अनुसार बंदी के दौरान रेल मार्ग को प्रभावित करने की कोई सूचना नहीं मिली है। फिर भी रेलवे प्रशासन अपने स्तर पर बंद के दौरान रेलवे क्षेत्रों की पूरी तरह निगरानी करेगी। आवासीय विद्यालयों में शिक्षकों के रिक्त पदों पर जल्द होगी भर्ती, सीएम। राज्य में कल्याण विभाग की ओर से संचालित स्कूलों में शिक्षकों के रिक्त पदों पर नियमावली बनाकर निर्धारित समय में नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की जाएगी। इसके साथ ही कल्याण विभाग की ओर से राज्य में संचालित आवासीय विद्यालयों को आदर्श विद्यालयों की तर्ज पर संचालित करते हुए आधुनिक मॉडल स्कूल के अनुरूप बनाया जाएगा। इन विद्यालयों में हॉकी, फुटबॉल, आर्चरी इत्यादि खेल, मेडिकल सेवा एवं अन्य आवश्यक सेवाओं की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी। शिक्षा की गुणवत्ता और बेहतर की जाएगी। इससे संबंधित निर्देश मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को दिए हैं। किसानों के खाते में दो दो हजार रुपये भेजे सरकार। सदान विकास पार्टी ने धान खरीद पर रोक लगाने के झारखंड सरकार के आदेश की आलोचना की है। पार्टी की रविवार को हुई बैठक में सरकार से किसानों के खाते में अविलंब दो हजार रुपये भेजने की मांग की गई एवं चेतावनी दी गई कि सरकार ने इस दिशा में काम नहीं किया तो पार्टी आंदोलन करेगी। बैठक को पार्टी के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद साहू ने संबोधित किया। बता दें, बैठक में राजेश कुमार, अरविंद प्रसाद गुप्ता, अविनाश कुमार एवं अन्य मौजूद थे। किसानों की आमदनी बढ़ाने पर कार्य योजना बने मुख्यमंत्री। राज्य सरकार किसानों की पसंद के अनुरूप उन्हें प्रोत्साहित करना चाहती है। उनकी पूर्व की आमदनी को बढ़ाना हमारी सरकार की प्राथमिकता है। विभाग किसानों को लाभान्वित करने के लिए समय से पूर्व तैयार रहे, क्योंकि किसान समय के साथ खेती कार्य करते हैं और अगर उन्हें समय पर लाभ नहीं मिला तो उनकी मेहनत व्यर्थ चली जाएगी। ये बातें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को कही है। कोरोना जागरूकता के लिए विशेष अभियान चलाया जाएगा। देवघर डीसी। देवघर उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने कहा कि वर्तमान में कोरोना संक्रमण के प्रकोप का नजरअंदाज करना हम सभी के लिए खतरे की चेतावनी है। एक बार फिर से कोरोना संक्रमण का खतरा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में हम सभी को चाहिए कि फेस कवर या मास्क के उपयोग के साथ सामाजिक दूरी का अनुपालन और साफ सफाई का विशेष रूप से ध्यान रखने की आवश्यकता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाना ना भूलें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ यदि आप कंबल वितरण में सहयोग राशि देना चाहते हैं तो आप गूगल पे या फ़ोन पे के माध्यम से इस नंबर पे शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।